पीटे को प्राक्टिस करनी है, हैना मेरे छोटे से सिंगर, लालालाला आज रात को कोई टीवी नहीं बल्कुल ठीक सुना हैंडरी, सिर्फ आज रात नहीं, पूरे हफ़ते भर जब तक की पीटे का प्रोग्राम ना हो जाए वो इतना सुंदर बचाता है, हैना शोना एक हफटे के लिए कोई टीवी नहीं नहीं गोल गोल रानी, इतना इतना पानी गोल गोल रानी, इतना इतना पानी कितना पढ़िया बचाया बेटा, तुम सचा कोई नहीं ओ, ये लड़का तो कमाल है, आकर हम सब कजिस कमाल के तो है इतना बड़ा हो गया है, और ये क्या बच्चो जे जगा रहा है इसे बाहन जगकर फुट मॉल शट बॉल खेलना चाहिए, ना ये तो बच्चा ही है, चाची. चोटा सब, प्यारा सब, बच्चा, ये कितना प्यारा है, हां ये से च पे बहुत प्यारा है वो तो है, और अगर पीटर चुन लिया गया, तो वो टी वी पर भी आएगा हेंडरी तुम टीवी पे गाना गाना नहीं चाहते हेंडरी नहीं, मैं दूसरे मच्चरो की तरह भून-बूनाना नहीं चाहता, समझे बहुत हुआ हेंडरी, जाओ अपने कमरे में, थक गई हूं मैं तुम्हारी इन हरकतों से ओ, कम ओन हेंडरी, बड़ा भाई हमेशा चोटे भाई का साथ देता है, जगरा नहीं करना चाहिए, चला पीटर को किसी दो, किसी और इस कीरे को, हेंडरी, ओपर अभी जाओ, यह बात आप पहले ही बोल चुके हो, याद है, यह बात है, आप से एक हफ्ते तक टीवी बन, यह था, नए उबरते सिंगर्ज, गोल गोल रानी, इतना इतना पानी, गोल गोल रानी, इतना इतना पानी, चलो पिक्निक पे चले, चलो पिक्निक पे चले, डिंग डैंग डॉंग, डिंग डैंग डॉंग, थैंक यू पीटर, तुमने तो कमाल कर दिया, और हम जैसे बेसुरे जिनका गाने में है डब्बा खुल उन्हें पीटर से कुछ सीखना चाहिए देखा हेंडरी तुम भी अपने छोटे भाई से कुछ सीखो तो कैसा लग रहा है हेंडरी क्या मतलब अरे यार तेरा चोटा भाई तो स्टार बन गया है तेरा मतलब वो कीड़ा कीड़ा बन गया हीरा मेरी बात मान हेंडरी कुछ सीख अपने भाई से हलो मैं सुपर स्टार पीटर के घर से बोल रहा हूं ओ गुड इवनिंग जी क्या मैं स्टार पीटर जी के मनेजर से बात कर सकता हूं जी मैंने गाना गाओ स्टार बनों से बोल रहा हूं जी और मुझे लगता कि पीटर जी बन सकते सुपर स्टार पीटर जी सुने अगर तुने अभी अपना ये गाना बजाना बनने किया ना तो देखना और आपको इसके पैसे भी मिलेंगी जी क्या खा तुने कैसे पैसे वही पैसे जो मेनेजर को मिलेंगे 10,000 रुपए हम बढ़ा भी सकते जी और जाद है 20,000 रुपए अब तो ठीक है क्या कहा 20,000 रुपए अच्छा पापा 50,000 बस अब एक पैसा और नहीं मांगना पापा 50,000 हेंडरी खीक है बात पैगुल हम आपको फिर फोन करेंगे अब मुझे जाना होगा मैं बीजी मैनेजर हूँ किसका फोन था हिंडरी रॉंग नम्बर ता मम्मी तुम पार्टी में आरहे हो ना है थी के नहीं है क्या थी जल्दी शूने जारह हूं तुम्हारी तव्यद तो ठीक है ना है है जल्दी सोना अच्छी बात है मम्मी मैं कहीं कोई सपना तो नहीं देख रही हूं आगे आगे कि देखो होता क्या है और दूद चाहिए हाँ ठैंक यू हेंडरी इतनी सुबह सुबह उठके हेंडरी लगता है यह सपना ही है मैं देखता हूँ मम्मी यहां क्यों आई है सडेली जो मेरा है उसे लेने आई हूँ क्या बख रही है पीटर मैं उसे एक सूपरस्टार बनाने आई हूँ कहां है वो यह बात तुझे कैसे पता चली हाँ मुझसे कभी कुछ छुपा भी है अब हट जा अब आएगा मजा समय आ गया है सबसे बड़ी कीचर पिछकारी बनाने का एक ऐसी कीचर पिछकारी जो दुश्मनों का बैंड बजाएगी हमेशा के लिए इससे मुझे कभी कोई नहीं हरा पाएगा ठीक है पर सिर्व एक प्रॉब्लम है मुझे नहीं लगता ये काम करेगी क्या महराज बात ऐसे है कि इसके अंदर इतना कीचर होगा तो ये इसका भार नहीं समभाल पाएगी क्या तुझे भी जेल जाना है नहीं नहीं महराज मैं तो बुतु हूँ आप सही हो मैं इसे बनाऊंगा राजा बनके कितना कूल लगता है हेन्री हमें इसी वक्त छोड़ दो चुप रहो नहीं तो उसे ब्रेड और पानी मिलेगा समझे पर हमें वह ही तो मिल रहा है चुपकर और राजा के सामने जुखकर बात कर पर तु तो जुकी नहीं सकता तो स्ट महारानी मागरेट अब मानेगी ना मुझे सबसे कूल और हांसम और होशी आरहा बोल नहीं तेरे जैसा लल्लू कहीं नहीं है और यह मुझे बहुत पारशान भी करता है कोई ज्यादा बगबग करते तो क्या करते हैं कान बंद करते हैं सुनते हैं सुनते नहीं चुपकर आते हैं पक गया हूं मैं मुझे मज़ा करना है क्यों न हम कुछ करें क्या कहते हो तू लेगी हिस्सा इसमें तुम पच्टा होगे हैं लोगो स्वागत है सूपर लडाई में मेरे लेफ्ट में है खुंखार खतरना काला शैतान और काले शैतान का सामना करेगी माई ग्रेग महराज यह क्या कर रहे हैं अगर मार्गरेट जीत गई तो मैंने सुन लिया तेरी इतनी हिमाद की मुझे सवाल करे नहीं पर मैं वो मैं गोड तो आप लडाई शुरू करो यह क्या पक्वास है तुझे इसी वक्त जेल में भेजता हूं और तुम सब को भी चले जाओ सब के सब राजा के चिप्स कहा है आपने तो सब को जंगल में भेज दिया है चिप्स कौन बनाएगा महराज मोटोग्राहाम तुझे खाना पसंद है ना तो अब से तु बनाएगा भी तू है अमारा नया शेफ वाव थैंक्स हेंडवी मेरा मतलब है थैंक्स महराज अब जा और चिप्स बना मैं अभी आया महराज और जल दी करो आपके चिप्स महराज खाना बनाना नहीं आता क्या सिर्फ खाना खाना आता है महराज विसस शेफ मनाने का बेखारा एडिया किसका था मेरा बहुती आच्छा एडिया था महाराज तू भी जा जेल में पर बोल बर्ट मेरी जै हो ऐसा क्यों? अच्छा तू भी जेल में जा हेंड्री, गार्ड्स इनने ले जाओ लेकिन हम ही तो गार्ड्स है तो फिर खुझ चले जाओ अभी क्या भी क्या क्या बात है वाँ, अब तुझे कोई नहीं हरा सकता हेंड्री पता है जैसा कि मैंने पहले भी कहा था महाराज मुझे नहीं लगता ये पिछकारी किसी का बैट बजा सकती है हेंड्री, क्यों ना एक बार इसकी बात सुन ले तुम दोनों भी खीक है तु जाएगा जेल में पर महाराज और तु भी जाएगा जेल में अब दफा हो जाया से मॉमा? नहीं नहीं, मैं तुम्हे छुडाने आया हूँ और फिर हमें मार्गरेट को रूनना होगा पता है वो का है? मैं यहां हूँ मॉमा कुछ और बिस्किट्स बना रही है चला जा बाजूति अभी पता चलेगा हैंडरी यमी यमी है एक उस किले भी छोड़ देता हूँ वरना वो मॉम को बता देगा हैंडरी, तुम्हे सारे बिस्किट्स खत्म कर दिये? हाँ, सारे खा लिये अरे वाह मेरे बेटे चलो मैं और बना देती हूँ हाँ? हाँ, हेंडरी, बिस्किट्स लाया है क्या हाँ हाँ, और ये सारे मेरे हैं अगर मैं तुझे अपना नया वाला वीडियो गेम दूँगा तो तुम मुझे देगा ठीक है, बदले में एक ले सकता है चलेगा एक और देना ये क्या है हाँ आरे सारे कहा चले गए वावा, बिस्किट्स बहुत ही अच्छे थे कल भी लेकर आना यार हाँ, चीक है हाँ, हेंडरी, मुझे एक बिस्किट्स मिलेगा कुचे वीग कर भीज़र राट में कहां बहुत युम्मी है और भीज़र में क्या देगा इस में से चाहे उतने ले सकते हो अरे मस्त है झे हंडरी, कैसे हो हेलो, हेलो हेल्ry हो, हेलो हेल्री आज़ रिद्सक्षण सबीड right.. ओ हाय माइग मुझाे बी एक बिस्कित है हेल्री टेकने दो मेरे बड़े ही कीम्ती बस्केट्स मेंशें जिसके लिए सब लोग बड़ी बड़ी कीमा चुकाने की लड अदे हारे नहीं, मैं तुम्हें तो कभी नहीं दूँगा. अच्छा? अच्छा, क्या देगी? क्या चाहिए? तू इस टोम के हैं तक मुझसे कोई पंगा नहीं लेगी, समझी? ठीक है. और तू बोलेगी कि हेंडरी सबसे बेस्ट है. ठीक है. और तू मुझे अपने सारे बिस्केट्स और चॉकलेट्स देगी, जो तेरे क्लब के है. ठीक है, अब देख. समझ में नहीं आरा, वहां क्या हो रहा है? इसे ने पोला कि हेंडरी बिस्केट्स बेच रहा है. हेंडरी, बिस्केट्स बेच रहा है? मैं अभी उसकी खबर लेता हूँ. मैंने कहा डेख. हेंडरी, तुम कैसे लड़के हो? मॉमन ने कितने प्यास से तेरे लिए वह बिस्केट्स बना है. और और अब तुम उससे बेच रहे हो? तुमें शरम नहीं आती? चुक कर, पीटर. इसकी हम बड़ी कीमत दे रहे हैं. आप जाए, यासिक. नहीं, मैं नहीं जाओंगा. तुने सुना नहीं, चल भाग, यासिक. हाँ, चुक बोला, वो कर. चलो, पीटर. अब हमें यासिद चलना चाहिए. अब देता है कि नहीं, हेंडरी? मैं दूमें सबक सिखाऊंगा, हेंडरी. ओ, आगया मेरा प्याना लाल. बस हेंडरी के लिए थोड़े और बिस्किट्स बना रही थी. वो इस हफ़ते रोज ये बिस्किट्स ले जाने लगा है. मैं जाने, वो इतने सारे कैसे खा लीता है. पर हाँ, ये उसकी सेहत के लिए अच्छे हैं. मॉमा, क्या हुआ मेरे छोटी प्यारे? मुझे बिस्किट्स के रेसिपी मिल सकती है, क्या? आहा, उसमें तुम नहीं होनी चाहिए. पर ये तुम्हारी दातिमा क्रेटा की है. और उन्होंने मुझे कसम खिलवाई थी, कि मैं ये रेसिपी कभी किसी को नहीं बताऊंगी. मिस लावली ने रेसिपी के बारे में पूछा था. अगर उस लवली से मिस लवली के लिए है, तुँ ज़रूर बताऊंगी, क्योंकि मैं जानती हूँ, वो कभी किसी को नहीं बताएंगी. ओ, ठैंक्स मॉमा. ठीक है, पेटर, मैंने अपनी उंगल्या क्रॉस कर ली थी, इसका मतलब मैंने जूट नहीं बोला, बिचार में इस लवली का नाम भी बीच पे ले ले लिया, पर नू प्रॉल्बम, सब ठीक हो जाएगा. उंगल्या क्रॉस होता है, जोट नहीं माना जाता है, मैंने कहीं तो पड़ा था. वो हैपी हिपोस है, हैंडरी. हाँ, मैं हैपी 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 हैपास. हेंडरी, जल्दी जाओ, जाके जूते लाओ, हम लोग फिल्म मिस कर देंगे. ठीक है फे, मैं जाके जूते ढूनता हूँ. जहाँ भी हो. चल्दी करो हेंडरी. जूते नहीं मिल रहे हैं. यहाँ है हेंडरी. अच्छा बच्चा, पीटर कहाँ थे? वाशिंग माशिंग के अंदर. एंडरी. या, वो गंदे हो गये थे. चलो, जल्दी से पहुचना होगा. बीस मिनट बचे हैं, फिक्र मत करो, अभी भी पहुच सकते हैं. ओ, ओ, अगर आपोर्ट लेट होगे तो, अगर वो अमारे बिना यंदर चले लगे तो. ओ, कितना मड़ा अनार्थ हो जाएगा. एक और शब्द कहाना तो, हेंडरी. क्यों है? अब टैड़ी? अभी नहीं पीचा. पर टैड़ी, मां फूबे थेयाटर तो पीछी रहे गया ना? यहीं मिलने के लिए कहा था? कहां रहे गए हैं वो लोग? वो देखो, माहा. ओहो, यह लोग बच्चे को साथ लाया है. अए ने, उल्टी करने माली भी आरा. तुम दोनों उपर जाओ, ज्यादा शैतानी मत करना. मेरी बेटी, हाँ यह रहे दहाँ हैं. देखो, हैपी हीपोस के मसे तर कहानी. कितने प्यारे हैं वो. क्या तुमने हैपी हीपोस का छूटी टाइम दीखा? ओह हाँ, हमें हैपी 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 छूटी माला तरे हीपोस. यह तो डरावनी है. हाँ, सच में डरावनी. तुमने डरावने चुहो वाली हॉरर फिल्म देखी है? हाह मुझे बहुत अच्छी लगे वो सच में बड़ी डरावनी थी यो गमरी तो बहुत बहुत डरावनी लगती है वुट बहुत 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 डरावनी तो अच्छी लगती है वाह जितनी जयादा डरावनी उतनी ज stirring सतार वाव चालते करो पॉली वाली हमें टिकेट्स पर लेने है न हाँ मैं वही सोच रहा था मेरी पॉली पॉस क्या मेरे टैजी बेर कुछ नहीं सिल्वले शुरू होने में से पांच ही मिनिट बच्चे है फिकर मन करो पीचर अपने पास बहुत डाइमन्स हैना छोटे हापी हिपॉस पान नेक्स प्ली चार दीजिये प्लीज पॉली पॉप्स मैं सोच रहा था के ओलो पॉली वाली मतलब तुम जाओ हैपी हिपॉस देखो तुम अच्छे जो लगते हैं वह और मैं और हैन्री आँ.. कुछ और जाके देखे तो पर तुम ने कहा था न पॉली वाली हम सब साथ में हैपी हिपॉस देखने वाले है surprises पता है पॉली पॉप्स पर और तुम चांते हो ना, पॉलीपॉप्स को हैपी हीपोस कितने पसाना, अर मुझे अभी हाँ, बारू और छोटी वेरा, हैपी हीपोस देखना चाहती है, अपने डैरी के साथ, है न, चटू-बजू-बज्चू हापी हीपोस हुरेख कितना मसा आएगा अरे, रुको चिंटू-बेंटू, क्या तुम सुसू-उसू करके आए हो, हाँ, घर से निकलने के पहले मैं गया था, और तुम हैंड़ी, मुझे जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी मत बोलो, अगर पिच्छर के बीच में जाना पड़ा तो, जाओ जाके आओ, जाके आओ झाओ